पाणी मा केमिकल मिक्स तवयो हवानी आश्यंका ने पगले अम्दावाद महानगर पाली का द्वारा रासका नो पाणी बंद करवा माविऊ उच्छे तो आ वात ने छ दिवस नो समय थाई गयो हवा छत्ता भाजपना एक पंड सताधिश द्वारा रासका वेर नो पाणी बंद करवा पाचर वास्तविक्ता शू छे ते हजू सुधी स्पष्ट करवा मानती आविऊ तो आबा बतनी विपक्षे टीका करी छे विपक्षना नेताए जनावी उचे के भाजपना सताधिश आकी गटनाने लीलना नामे दबावी देवा मांगे छे अने कथित आरोपी एजनसी ने बच्चावाना प्रयास है रहा छे गुजरात पॉल्योशन कंट्रोल बोडे पन पाणी ना सेंपल लिदा छे गुजरात पॉल्योशन कंट्रोल बोडना सुत्रो ना जनाव्या मुझब पाणी ना सेंपल मा लील हवानो रिपोर्ट आवे उचे परन्तु वास्तविक्ता कैंग जूदी जो होय तेउ देखाई रहे उचे तंत्र ने सताधिशो ना संकलन ना बावे छेला छा दिवस थी लाखो लोकों ने पाणी मरतू न थी अने हजू बीजा किटला दिवस थशे ते कई कई शकाई नहीं तो आपर इसीद्य मा सेडी कैनाल थी रासका वीर सुधी ना रूट पर कोईक सड़े ओद्योगीक एकम द्वारा कैमिकल नाखियो हवानी दैशत वचे पन क्याक ने क्याक एउ लागे छे के गुजरात पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड मुनिसबल कॉर्पोरेशन ना धिकारियों ने भाजपना सता धिशो आखी घटना ने लेलना नामे दबावी देवानों कार्सो करी रहा छे तो जे थी आ सड़े कैमिकल नखायो हवानी वाते कथित आरोपी एजनसी के उद्योगीक एकमोने बचावी लेवानी पेर्वी कराई रही छे त्यारे अटली गंभीर बावत हवा छत्ता पंड सात दिवस सया छत्ता मुनिसिपल कमिशनर मेयर डेपूटी मेयर स्टेंडिंग कमिटी ना चैर्मेंड सहितना अन्य हो दिदारो तरफ थी एक पंड सत्ता वार निवेदन आपवामा न थी आवियो त्यारे डेपूटी कमिशनर वाटर प्रोजेक्ट द्वारा तो छेला त्रोंड दिवस सी तमाम प्रकारना फोन उपाड़वा मावता न थी खरेखरतों अमदावाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने कमिशनर तरफ देपूटी कमिशनर ने प्रात्मिक रिपोर्ट आपी दिधुशे ते रिपोर्ट जाहर करवो जोईए इनलीगल केमिकल फैक्टरी ने वहाँ पर केमिकल का टैंकर डाला गया ये बहुत दिनों से एक चर्चा का विशे बना हुआ है और एक तरफ एमदावाद मुंसिपल कॉर्पोरेशन का तंत्रा भारत्य जिन्ता पार्टी के अध्यदार और गुजरात पॉल्यूशन बोर्ड अभी तक ये पता नहीं लगा पाया है के वहाँ पर हुआ क्या है कही ना कही मुंसिपल तंत्रा और गुजरात पॉल्यूशन बोर्ड ये बात को दबा रहा है कि शेडी केमिकल का टैंकर डाला गया है और भारत्य जिन्ता पार्टी के इसारों से काम कर रहा है कॉंग्रेस पार्टी ये मांग करती है कि इतना करोडों का बजेट होने के बाद डिजीटल इंडिया स्मार्ट सीटी की बाते करने के बाद आज हमको ये भी नहीं पता लग रहा है कि वास्तविक्ता क्या है